हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की क्लास में आपका स्वागत है। बच्चों, आप इस वीडियो में उन चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं जिन पर फूलों के डिज़ाइन बने होते हैं। आपने पिछली वीडियो में उत्तरांचल के पहाड़ों के बीच फूलों की घाटी के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। बच्चों, हर वो चीज़ सुंदर लगने लगती है जिन पर फूलों के डिज़ाइन बने होते हैं। तो चलो जानते हैं किन किन चीज़ों पर फूलों के डिज़ाइन बने होते हैं। आप फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास का पेज नंबर 85 ओपन करें और इस वीडियो के साथ साथ इस टॉपिक को अपनी बुक पर भी देखें। Are there any things in your house which have designs of flowers made on them like cloths, sheets, vases etcetera? क्या तुम्हारे घर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन पर फूलों के डिज़ाइन बने हों, जैसे कपड़े, चादर, फूलदान आदि? अच्छा बताओ, किस किस के घर में हैं ऐसी चीज़ें? हाँ, सबके घर में हैं। Here is a floral design in the box below. नीचे एक खाने में एक सुंदर सा डिज़ाइन बना है। The design in the picture is called Madhubani. चित्र में दिखाए गए डिज़ाइन को मधुबनी कहते हैं। It is a very old form of folk art. यह चित्रकला बहुत पुरानी है। Do you know why it is called Madhubani? पता है इस चित्रकला का नाम मधुबनी क्यों पड़ा? There is a district in Bihar called Madhubani. Here during festivals and happy occasions the walls of the houses and their courtyards are painted with such pictures. Bihar में मधुबनी नाम का एक जिला है। त्योहारों और खुशी के मौक़ों पर वहाँ घर की दीवारों पर और आंगन में इस तरह के चित्र बनाए जाते हैं। तो बच्चों, पता चला आपको कि इस पेंटिंग का नाम या चित्रकला का नाम मधुबनी क्यों पड़ा? हाँ, बिल्कुल ठीक, बिहार के मधुबनी जिले के नाम पर, क्योंकि वहाँ इस चित्रकला का बहुत प्रयोग किया जाता है। चलो जानते हैं इस चित्रकला को कैसे बनाते हैं। These paintings are made out of paste of powdered rice in which colour has been mixed. यह चित्र पीसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं। The colours used in Madhubani paintings are very special too.
ये रंग भी खास तरह के होते हैं। To make them indigo, Neel, turmeric, haldi. Colours from flowers and trees etcetera are used. इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूल पेड़ों के रंग आदि को इस्तेमाल में लाया जाता है। तो बच्चों, कौन बताएगा कि मधुबनी के लिए जो कलर्स बनाए जाते हैं उसमें किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है? चलो आप बताओ। हाँ, नील, हल्दी और फूलों के रंग। बिल्कुल ठीक, शाबाश। The paintings show human beings, animals, trees, flowers, worlds etcetera. चित्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पंछी, मछलियाँ और अन्य कई जीव जंतु साथ में बनाए जाते हैं। बच्चों, इस चित्रकला को जरा ध्यान से देखें। इसमें आपको सुंदर सुंदर पक्षी, फूल दिखाई दे रहे हैं। इन पक्षियों और फूलों के डिज़ाइन इतने सुंदर हैं कि ये हर किसी के मन को मोह लेते हैं। Draw your own designs in your notebook and colour it as well. अपने आप कोई डिज़ाइन बनाकर रंग भरो। तो बच्चों, आप फूलों, पत्तों, पेड़ों और पक्षियों इत्यादि के चित्रों का प्रयोग करके कोई सुंदर सा डिज़ाइन बनाने का प्रयास करें। बच्चों, आप इस डिज़ाइन को बनाने के लिए अपने पेरेंट्स या घर में बड़ों की हेल्प भी ले सकते हैं। Look at the designs made by your friends as well. अपने दोस्तों के बनाए डिज़ाइन भी देखो। तो बच्चों, आपने बिहार के मधुबनी ज़िले में बनाई जाने वाली चित्रकला के बारे में जानकारी प्राप्त की। आपने जाना कि इस चित्रकला को बनाने के लिए किन रंगों का प्रयोग किया जाता है और उसमें क्या-क्या बनाया जाता है। आप इस सारी जानकारी को अपनी कॉपी पर लिखें। इस वीडियो में इतना ही। इससे आगे की जानकारी अगली वीडियो में दी जाएगी। Have a nice day.